हेलो दोस्तों, हमारे YouTube channel में आपका फिर से स्वागत है। आज हम आपको analog electronics का part five video lecture five discuss करने वाले हैं। इसमें ट्रांजिस्टर की बायसिंग, उसके बाद में वेरियस टाइप ऑफ ट्रांजिस्टर की जो बायसिंग है उसमें कंपैरिजन को देखेंगे। तो पिछले वीडियो में हमारा तीन बायसिंग हो चुकी थी। हमारी जो चौथी बायसिंग है वोल्टेज डिवाइडर बायसिंग, इसको हम देखते हैं। ये बायसिंग जो है सबसे ज़्यादा यूज की जाती है बायसिंग सर्किट में, इसका प्रयोग बहुत ज़्यादा होता है। इसका ये रीज़न है कि इसका जो स्टेबिलिटी फैक्टर है वो बहुत अच्छा मिलता है। ठीक है, तो अब देखते हैं सर्किट को। ये सर्किट है, इसमें एक ट्रांजिस्टर यूज किया गया है जिसका इमीटर कॉमन है और बेस के साथ में दो रेजिस्टेंस लगाए गए हैं, आर वन और are to. साथ में जो हमारा सप्लाई वोल्टेज वी सी सी है, आर वन का एक टर्मिनल इससे कनेक्टेड है। इसका नाम डिवाइडर सर्किट इसलिए पड़ा कि यहाँ पे आर वन और are to voltage को डिवाइड कर देते हैं। ठीक है, और इससे फ़ायदा ये होता है कि जो वोल्टेज हमारा है वो दो जगह डिवाइड हो जाता है, जिसके कारण जो बेस इमीटर वोल्टेज है वो और बेस कलेक्टर वोल्टेज है वो, जहाँ से इनपुट सिग्नल हमारा एम्पलीफाई होता है उसमें ऐड होता है। तो देखिए, अब सर्किट का एनालिसिस करते हैं हम। सर्किट का एनालिसिस का मतलब यह है कि जो ये सर्किट है इससे कलेक्टर करंट कितना होगा, कलेक्टर करंट कैसे हम फाइंड आउट करेंगे। साथ में हमारा जो रेजिस्टेंस आर वन और are to लगा है ट्रांजिस्टर के साथ में, ये किस तरह बिहेव करेगा। आर वन के अक्रॉस में वोल्टेज we one मान लेंगे, are to के अक्रॉस में वोल्टेज we to मान लेंगे। तो ये we one और we to कितना होगा, ये पूरी चीज़ें हम डिस्कस करते हैं सर्किट एनालिसिस में। अब देखिए, हम अगर मान लेते हैं कि जो हमारा रेजिस्टेंस R1 है और R2 है, इनमें से करंट फ्लो हो रही है I1 और बेस करंट जो है IB है, साथ में ये बहुत ही कम है और R2 से जो करंट फ्लो हो रही है वो भी हमारी I1 ही है। तो IC जो होगा, ये IC जो करंट नीचे की तरफ आ रही है ट्रांजिस्टर में, इसकी वैल्यू हम कैसे निकालेंगे? तो जो हमारा I1 है, I1 equal to supply voltage VCC बटा में R1 और R2 का योग करेंगे। अब देखिए वोल्टेज अक्रॉस R2, इस रेजिस्टेंस के अक्रॉस में वोल्टेज हम माने कितना है, V2 है। तो ये V2 जो सप्लाई वोल्टेज है, इस वोल्टेज की वैल्यू हम कैसे निकालेंगे, टोटल सप्लाई वोल्टेज बटा में अब इसके मार्ग में आने वाला रेजिस्टेंस कौन कौन सा है, R1 और R2 है, साथ में जो R2 है ये पैरेलल हो जा रहा है, तो यहाँ पे इसको हम मल्टीप्लाई कर लेंगे। अब किरचॉफ्स वोल्टेज ला अप्लाई करेंगे यहाँ पे कौन से सर्किट में, ये जो हमारा सर्किट है I1 R2 V base emitter voltage और RE, इस सर्किट को हम फॉलो करेंगे और यहाँ इस पूरे लूप में हम किरचॉफ वोल्टेज ला अप्लाई करेंगे। क्यों अप्लाई करेंगे? क्योंकि हमें अभी यहाँ से क्या निकलना है, V2 की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, जिससे हम I और IC में रिलेशन प्राप्त कर पाएंगे। तो V2 बराबर जो सप्लाई वोल्टेज है बेस इमीटर वोल्टेज प्लस में इमीटर वोल्टेज। अब सबकी वैल्यू यहाँ पे पुट करते हैं। जो बेस इमीटर वोल्टेज है उसका वोल्टेज ड्रॉप कितना हो रहा है, तो वोल्टेज ड्रॉप कितना होगा, क्योंकि वहाँ पे बेस इमीटर टर्मिनल के साथ में एक रेजिस्टेंस लगा हुआ है आर ई, तो उसमें से जो करंट इमीटर करंट फ्लो होगी उसमें जो ड्रॉप होगा वह होगा आपका इमीटर वोल्टेज। तो उसकी जगह पे हम यहाँ पे वी वी टू बराबर base emitter voltage plus emitter current into R E लिखते हैं। यहाँ से इमीटर की करंट की वैल्यू हमें निकालना है, तो V two minus base emitter voltage बटा में आर ई हो जाता है। सिंस लेकिन हम ऊपर अभी माने हैं कि हमारा जो आई सी है वो लगभग किसके बराबर है, इमीटर करंट के बराबर है, क्योंकि आई बी की जो वैल्यू है वो बहुत ही कम है। तो यहाँ पे आई की जगह पे हम आई सी पुट कर सकते हैं, तो ये हमारा एक इक्वेशन बन जाएगा।
आईसी बराबर V two minus base emitter voltage बटा में इमीटर रेजिस्टेंस। अब यहाँ पे हमें ये देखना है कि जो आईसी है इस पूरे इक्वेशन में कहीं पर भी बीटा नहीं आया है, तो इसका मतलब ये हुआ कि जो कलेक्टर करंट है वो एम्पलीफिकेशन फैक्टर बीटा पर डिपेंड नहीं करेगा। और लेकिन अगर प्रैक्टिकली देखा जाए तो जो V2 है वो बेस इमीटर वोल्टेज से कहीं ज़्यादा है और इसलिए हमारा जो बेस इमीटर वोल्टेज है इस पे भी हमारा आईसी डिपेंड नहीं करेगा। तो अब डिपेंड किस पे करेगा, बात ये आती है, तो डिपेंड ये करेगा आपका आईसी जो है ट्रांजिस्टर के पैरामीटर और उसके स्टेबलाइजेशन पर। इसलिए पोटेंशियल डिवाइडर जो बायस है बहुत ही ज़्यादा इन्वर्सली यूज किया जाता है। मतलब अगर हम किसी भी ट्रांजिस्टर का पैरामीटर सेट कर दें और उसका स्टेबलाइजेशन एक अच्छे सर्किट के द्वारा प्रॉपर तरीके से कर दिया जाए तो ट्रांजिस्टर हमारा बहुत ही अच्छे से वर्क करेगा। इसके बाद में अब आती है सर्किट एनालिसिस में बात कि हमारा जो कलेक्टर इमीटर वोल्टेज है उसकी वैल्यू हम कैसे निकालेंगे। चलिए देखते हैं फिर अब। तो अब हमें क्या करना है, कलेक्टर इमीटर वोल्टेज, एक मिनट रुकिए। देखिए इस सर्किट में अब हमें यहाँ पे ये जो ऊपर से वीसीसी है ये राइट साइड में जो लूप बन रहा है इसमें केवीएल लगा करके हम यहाँ से कलेक्टर इमीटर वोल्टेज की वैल्यू निकाल सकते हैं। तो जो हमारा सप्लाई वोल्टेज है वो कितना है, कलेक्टर कलेक्टर वोल्टेज जो अप्लाई है प्लस वोल्ट वीसीसी बराबर। इसके बाद जब हम नीचे टर्मिनल को पकड़ के आते हैं कलेक्टर को तो आईसीआरसी ये वोल्टेज ड्रॉप होगा तो वीसीसी बराबर ICRC plus VCE plus IE into R E. तो इस तरफ जब हम केवीएल पुट करेंगे तो यहाँ से हम फाइंड आउट कर पाएंगे कि हमारा कलेक्टर इमीटर वोल्टेज कितना है। तो यही बात आप नीचे देखें, देखिए यहाँ पे वीसीसी और ICRC plus VCE plus IE R E. अब इसको हम थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लेते हैं। तो वीसीई जो है उसकी जगह पे हम क्या लिखेंगे, चूँकि हमें अभी कलेक्टर इमीटर वोल्टेज निकालना है तो इसमें हम एक वैल्यू ऐसी ढूंढते हैं कि जिसको हम चेंज करने के बाद में थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लें। तो हम ऊपर अभी देखें कि हमारा जो इमीटर करंट है वो लगभग आईसी के बराबर है। तो फिर करेंगे क्या, यहाँ पे जो आईई है उसकी जगह पे आईसी पुट कर देंगे। पुट करने के बाद आईसी कामा ले लेंगे, आरसी और आरई, कलेक्टर रेजिस्टेंस और इमीटर रेजिस्टेंस इन दोनों जुड़ जाएंगे और आईसी बाहर आ जाएगा, प्लस वीसीई हो जाएगा। और फाइनली हमें वीसीई की वैल्यू निकालना है, कमीटर कलेक्टर इमीटर वोल्टेज की वैल्यू जो निकालना है, तो वीसीई बराबर VCC minus ICRC plus RE. ये हमारा कलेक्टर इमीटर वोल्टेज की वैल्यू के लिए इक्वेशन फाइंड आउट हो गया। अब यहाँ से हम चाहे तो निकाल सकते हैं। अब आती है बात कि जो हमारा ये सर्किट है वोल्टेज डिवाइडर बायस सर्किट, तो इसका स्टेबलाइजेशन कैसा है। तो इसका स्टेबलाइजेशन अभी मैं पहले ही बताया आपको, बहुत ही अच्छा है, क्योंकि यहाँ पे जो कलेक्टर करंट है वो डिपेंड कम करती है किस कलेक्टर इमीटर वोल्टेज पे और वीसीसी पर। मुख्य रूप से डिपेंड करती है ट्रांजिस्टर के पैरामीटर और स्टेबलाइजेशन सर्किट के एडजस्टमेंट पर। तो स्टेबलाइजेशन जो होगा इसका वो कैसे होगा, देखिए जो हमारा V2 आया था वो क्या है, V2 बराबर VBE plus IC RE। अब जब कलेक्टर करंट IC बढ़ता है तो उस टाइम पे टेम्परेचर बढ़ेगा, तो इसके कारण इमीटर रेजिस्टेंस के अक्रॉस में वोल्टेज ड्रॉप बढ़ेगा, और जब वोल्टेज ड्रॉप बढ़ेगा इमीटर के अक्रॉस में तो R2 की जो वैल्यू है यह मुख्य रूप से इंडिपेंडेंट हो जाएगी कलेक्टर करंट से, क्योंकि बेस इमीटर वोल्टेज जो है वो हमारा क्या हो रहा है, डिक्रीज होने लग रहा है। जब ये कम होगा बेस इमीटर वोल्टेज तो उस दशा में आईसी जो है वो कम हो जाएगी, और जब आईसी कम होगी तो हमारा अल, जो, जो बेस करंट है वो भी कम होगा। तो ओवरऑल जो होगा आईसी जो वैल्यू है वो लगभग लगभग रिस्टोर होके अपने ओरिजिनल वैल्यू पे ही रहेगी। इसलिए तो स्टेबिलिटी फैक्टर जो होगा इसका एस बराबर beta plus one R zero plus R E beta में R zero plus R E plus beta R E अब इसको सिंप्लाई कर सिंप्लीफाई कर लेंगे तो हमारा जो स्टेबिलिटी फैक्टर निकल के आता है वो आता है beta plus one into one upon beta plus one equal to one. मतलब ये कैंसिल आउट हो जाएगा तो लगभग हमारा स्टेबिलिटी फैक्टर जो आएगा वो एक के बराबर आ जाता है। इसलिए ये सर्किट हमारी बहुत ही ज़्यादा यूनिवर्सली यूज्ड की जाती है। तो अब हम देखते हैं कि सिलिकॉन और जर्मेनियम जो दोनों डायोड बनाए जाते हैं मटेरियल से, इस प्रकार के डायोड में सबसे ज़्यादा या ट्रांजिस्टर है कौन सा यूज किया जाता है। तो जनरली देखिए सिलिकॉन और जर्मेनियम दोनों ही सेमीकंडक्टिंग मटेरियल से ये डिवाइसेस बनाए जाते हैं, बट इसमें होता क्या है, सिलिकॉन का जो लीकेज करंट है वो point zero one micro ampere से लेकर के वन माइक्रो एम्पियर तक होता है एट रूम टेम्परेचर 25 डिग्री सेल्सियस पर। और जो जर्मेनियम है इसका जो लीकेज करंट है वो दो से लेकर के 15 माइक्रो एम्पियर तक है। अब प्रॉब्लम कहाँ क्रिएट होती है, यदि हमारा ट्रांजिस्टर हाई टेम्परेचर पे यूज करना है तो वहाँ पे आपको सिलिकॉन ट्रांजिस्टर को प्रीफर करना चाहिए, सिलिकॉन कंपोजिट डिवाइस को यूज़ करना चाहिए, क्योंकि इसका जो वर्किंग टेम्परेचर है वो लगभग 150 डिग्री सेल्सियस तक होता है, लेकिन जर्मेनियम का वर्किंग टेम्परेचर 70 डिग्री सेल्सियस तक ही वेरी करता है, जिसके कारण ये हमारी डिवाइस ख़राब हो सकती है और हम इसका यूज नहीं करते हैं। दूसरी बात, जो हमारा सिलिकॉन है ये एक्सेस हीट के कारण जल्दी डैमेज नहीं होता है, लेकिन हमारा जर्मेनियम डैमेज हो जाता है। यही वजह है कि silicon transistor, silicon diode, silicon power diode, SCR, ये सभी डिवाइसेस ज़्यादा यूज की जाती हैं सिलिकॉन मटेरियल की बनी हुई। इसी प्रकार से हमारा जो सिलिकॉन ट्रांजिस्टर है, सिलिकॉन डायोड्स है, उसका जो पीक इनवर्स वोल्टेज रेटिंग है वो भी क्या होती है, ज़्यादा होती है कंपैरिजन टू जर्मेनियम डायोड। लगभग 1000 के आसपास होती है सिलिकॉन की, और जर्मेनियम डायोड की होती है लगभग 400 वोल्ट के आसपास। और साथ में थोड़ा सा सिलिकॉन का एक डिसएडवांटेज ये है कि इसका जो पोटेंशियल बैरियर है ये पॉइंट सेवन वोल्ट है, लेकिन जर्मेनियम का पॉइंट फाइव वोल्ट है। पोटेंशियल बैरियर का मतलब ये है कि वह वोल्टेज जो डायोड को, ट्रांजिस्टर को या उस डिवाइस को ऑपरेट होने के लिए मिनिमम आवश्यक होता है। ठीक है, तो अब हम देखेंगे summary of transistor bias circuit. जितने भी बायस सर्किट हम पढ़े हैं अभी ऊपर, उसमें क्या समानताएं हैं और क्या चीज़ें डिफरेंट है, वो एक, एक ही जगह पे टेबल के माध्यम से देखेंगे। तो सबसे पहला था हमारा बेस बायस सर्किट। तो ये है आपका बेस बायस सर्किट, जिसमें एक फीडबैक दिया जाता है बेस रेजिस्टेंस के थ्रू ट्रांजिस्टर में, और इसका इमीटर टर्मिनल कॉमन कर दिया जाता है, वीसीसी सप्लाई दी जाती है। तो इसका जो क्यू पॉइंट होता है वो लगभग इमीटर करंट के बराबर होता है कलेक्टर करंट। और कलेक्टर करंट हम कैसे निकालते हैं, I C equal to beta into V C C minus V E बटा में आर बी। ये ऊपर डेरिवेशन कराया गया है पिछले वीडियो में, तो वही चीज़ है। कलेक्टर टू इमीटर वोल्टेज, और इसमें क्या ध्यान देते हैं, जो कलेक्टर टू इमीटर वोल्टेज है वो कैसे निकालेंगे, तो सप्लाई वोल्टेज वीसीसी में से जो ड्रॉप हो रहा है आईसी इंटू आरसी में जब हम माइनस कर लेंगे तो हमारा निकल के आ जाता है कलेक्टर टू इमीटर वोल्टेज कितना मिलेगा। उसके बाद आता है emitter bias circuit. Emitter bias circuit में जो हमारा बेस बायस सर्किट है उसमें जो हम फीडबैक दे रहे थे वीसीसी से आरबी को डायरेक्ट कनेक्ट किया गया था, इसको नहीं करते हैं, कॉमन कर लेते हैं। उसके बाद में इसका जो क्यू पॉइंट है लगभग इसी के बराबर रहता है। कलेक्टर करंट जो होगा हमारा यहाँ पे निकल के आता है वोल्टेज इमीटर। अब हमारा सप्लाई बैटरी यहाँ पे लग जाता है इमीटर के टर्मिनल के साथ में, तो वी ई ई में से बेस इमीटर वोल्टेज हम माइनस कर लेंगे। उसके बाद में टोटल रेजिस्टेंस कितना चले हैं, हमारा लूप में कितना रेजिस्टेंस काम कर रहा है वो, तो यहाँ पे लूप में रेजिस्टेंस जो काम कर रहा है वो आर ई है प्लस आर बी बटा में बीटा। और कलेक्टर इमीटर वोल्टेज कैसे निकालेंगे, ये आपका कलेक्टर हो गया, ये इमीटर हो गया, इसके बीच में वोल्टेज जो आएगा वीसीसी में से V C E value minus कर देंगे, उसमें से आई सी इंटू आर सी और आर ई ये सब भी माइनस करने के बाद हमारा कलेक्टर इमीटर वोल्टेज आ जाता है। अब आइए देखते हैं वोल्टेज डिवाइडर बायस और कलेक्टर फीडबैक बायस। तो जो वोल्टेज डिवाइडर बायस है इसमें अभी ऊपर पढ़ाए हैं R1 और R2 दोनों बेस के दो साइड में कनेक्ट होते हैं, ये वोल्टेज को डिवाइड करते हैं इनकमिंग वोल्टेज को, और जो सिग्नल आता है यहाँ से इनपुट में उसको इन दोनों वोल्टेज की सहायता से वो एम्पलीफाई होता है आउटपुट पर। अब कलेक्टर करंट कैसे निकालेंगे, are to बटा में R one plus R two V C C minus V E बटा में R E, collector to emitter voltage V C C में से आई सी, आर सी और आर ई माइनस कर लेंगे तो ये आ जाएगा। इसके बाद में हमारा कलेक्टर फीडबैक बायस जो है, कलेक्टर के टर्मिनल से एक वायर लेके बेस में हम फीडबैक देते हैं, तो इस प्रकार की जो बायसिंग होती है कलेक्टर फीडबैक बायस होता है। और इसमें भी हम के वी एल पुट करके आई सी की वैल्यू निकालते हैं, V C C minus V बटा आर सी प्लस आर बी बटा beta, collector emitter voltage V C C में से घटा लेंगे, जो वोल्टेज ड्रॉप होगा वो हमारा कलेक्टर इमीटर वोल्टेज आ जाएगा। अब ये क्वेश्चन है आपको असाइनमेंट में करने हैं, तो असाइनमेंट में कौन-कौन सा क्वेश्चन आपको करना है। तो सबसे पहला आपका यह है कि what do you understand by transistor biasing, what is its need. मतलब ट्रांजिस्टर की जो बायसिंग है उससे आप क्या समझते हैं और इसकी क्या आवश्यकता है। दूसरा क्वेश्चन नंबर दो आप असाइनमेंट में कर लेंगे। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर पाँच, describe the various method used for transistor biasing, state their advantage and disadvantage. जो अलग-अलग प्रकार की ट्रांजिस्टर बायसिंग है उसके लाभ और हानि को भी आप करेंगे असाइनमेंट में। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में भी पूछे जाते हैं, तो ये उसके पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है। इसके बाद आपका आता है what do you understand by stabilization of operating point. आप जो स्टेबलाइजेशन के ऑपरेटिंग पॉइंट से आप क्या समझते हैं, तो इसके लिए भी आप असाइनमेंट पे अपना नोट्स बना लेंगे। और पहला क्वेश्चन फेथफुल एम्पलीफिकेशन क्या है, इसके लिए कंडीशंस क्या है, कौन-कौन सी कंडीशन होनी चाहिए फेथफुल एम्पलीफिकेशन के लिए एक ट्रांजिस्टर एम्पलीफायर के लिए, ये आप कर लेंगे। तो क्वेश्चन नंबर एक, दो, तीन और पाँच आपको करना है असाइनमेंट में। ठीक है, तो अब हम इस वीडियो को समाप्त करते हैं। आगे नेक्स्ट लेक्चर हमारा होगा सिंगल स्टेज ट्रांजिस्टर एम्पलीफायर।
तो इसमें आपको जो डाउट हो आप हमें कमेंट करें, उससे रिलेटेड जो इशू होगा हम आपको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। Thank you for watching this video. God bless you all.